को रिजर्ट सारे आणगे हूं ए देखना होगा कि पहले हफ्टे जा दुझे हफ्टे रिच केडिकेडे समेस्टर्स दे के में के में रिजर्ट्स पंजाब निएस्टी पिटे आला बलो वाकफ़ा कोर्स दे जे रिजर्ट्स ने अपडेट का देत आ तो स्क्रीन देख रहे हूं कि असी पंजाब इंविश्टी पर टेला दा रिजर्ट फोल रहा है नाल दी नाल एक नोटिस जेड़ा बहुत इंपोर्टन विडियारते हैं तो आज दी वीडियो दे दसन जा रहे हैं सो समवाना खराब कर दे वीडियो स्टार्ट करन जा रहे है इस देनाली BAC दे समेस्टर पंजमे दा और BBA 6 समेस्टर दा रिजर्ट आ चुका है है इस देनाली कुछ विद्यार थी जेड़े B.P.A. Part 1 वाले हान M.A. पंजाबी समेस्टर था डिलल बड़ बन और B.A. पंजाबी समेस्टर चो था प्राइवेट स्पेशल जान्स वाले विद्यार थी और इस दिन आले में पंजाबी समेस्टर दूज्या थे चो था था ता ये कुछ रिजर्ट्स जीड़े ने लेटस यूश्टी वह लो अपडेट किते हैं हुन सवाल पैदा ये हुनता है कि पंजाबी निवस्टी पट्याला वह लो जड़े ग्रेजविशन दे रिजर्ट्स हैं वन ना दे वीच क्यों देरी किती जा रही है स्ब्सक्राइब करते हैं स्वाना दे लोटेंग दिखा देने हैं तो पंजाबी निवस्टी पाने पांट्रोल कर ले याने के जड़े शीटा चेक कर लिया है वो सेंटरां दे उपर पेज जियांगी हैं सी पर पेपरां दी चेकिंग तो बाद जड़े सेंटर एवैलुएशन सेंटर ने उनना दे मांग सब्लोड नहीं कर रहे इत्थों तक कि युनिवेस्टी नो एवी पता लग गया है क पेपर शीटा था सेंटर तक पहुंच चुकी हैं पर उनना ने जड़े एग्जामिनेशन ने उनना नो एपेपर चेकिंग लिए दित्ते ही नहीं जिस करके पेपर वैलुएट नहीं हो रहे और पेपर जड़े ने डिले रिजल्ट आ रहे हैं सो युनिवेस्टी ने सकत अधी एवेलुएशन हो चुकी है क्योंकि युनिवेस्टी नो एड है कि वाखवा की एवेलुएशन सेंटरां वर लो जड़े पेपर ने ओचेकिंग लिए टीचर्स नो नहीं दिते गए और इथे उनना ने साफ साफ लिखा है कि जड़े स्ताई और 19 तरीक तक पोर्टल अपलोड करने तो बाद हाड कोपी जड़ियाने 29 अगास्त तक युनिवेस्टी पहुंचनिया लाजमी कर देन सो एवेलुएशन करने तो बाद 20 दिना दे अंदर अंदर जड़ियाने ओ अपलोड होनियों जरूरी हों दियान सो अपा सारे उमीद लगा मांगे जिमें के प कि में के में रिजर्ट्स आनगे क्योंकि बहुत सारे विद्यारतियां दे अड्मीशन या जॉब्स दे रिलेटेड फाइनल समेस्टर दे रिजर्ट्स दी वेटिंग चल रही है आज दी वीडियो अप्टेट दे विचेना ही वीडियो दक्रें बहुत बहुत तानवाद वीडियों बात बात शेर जरूर करें करो ना दिनाल वीडियों लाइक आते कमेंट करना ना पुलना